चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूर ने बताया है कि पांच दिनों के लोक अदालत में कई मामले सुलजाने की कोशिश होगी विवाव और संपत्ती तथा मोटर गारी संबंदी मामले सुप्रीम कोट के लोक अदालत में निप्टाय जाएंगे मुआवजे और भूमी अदिग्रहन का मामला भी लोक अदालत में आएगा सर्विस सेक्टर और श्रम का मामला भी आएगा 29 जुलाई से 3 अगस तक सुप्रीम कोट भी लोक अदालत लगाएगा सुप्रीम कोट बड़े ही मित्रवत वातावरण में अनौपचारिक धंग से मामले को निप्टाएगा जानते हैं कि लीगल सर्विसेज अथौरिटी आग्ट के तहत भारत में लोक अदालत वैधानिक है लोक अदालत में दोनों पक्ष की सहमती से और वकीलों के जंजाल के बगैर फैसले होते हैं अभी नई बात यह है कि सुप्रीम कोट भी अपने कई मामलों को लोक अदालत में सुनने की शुरुआत कर रहा है इस तरह अवकाश प्राप्ति के पहले के कुछ महीनों में जस्टिस डीवाई चंदरचूर ने अच्छी शुरुआत की है सुप्रीम कोट में कई मामले वर्षों से बहुत साधारन वजह से लंबित चल रहे हैं चीफ जस्टिस डीवाई चंदरचूर ने ये पहल ले ली है अदालतों के पेंडिंग केस को कम करने के लिए लिया है सुप्रीम कोट में जन अदालत की कारवाही पर विमर्ष न्यूस का विशेश ध्यान बना रहेगा चंदरचूर के इस फैसले का स्वागत होना चाहिए इसी के साथ ये जरूरी है कि चंदरचूर से अपेक्षा की जाए कि देश भर के जिलों में विचारा धीन कैदियों के रिहाई के सुप्रीम कोट के निदेशों पर अमल करवाने की कोशिश करे